तो दोस्तों, अगर आप अपने YouTube चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर चुके हैं या फिर आने वाले टाइम पे करने वाले हो, जैसे कि कभी ना कभी तो आपका क्राइटेरिया पूरा हो ही जाएगा, जो कि है चार हज़ार घंटा वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स। तो जब भी आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करोगे ना, तो आपका चैनल रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आप एक गलती कर रहे होंगे जिसके बारे में आपको नहीं पता। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो गलती से आप कैसे बच सकते हैं। अगर आपने कर भी लिया है गलती वो, तो आप अपने चैनल को कैसे सुधार कर सकते हैं, जिसका दोस्तों नाम है Reused content. ये Reused content को समझना बहुत मुश्किल है। अभी तक मेरे से सौ से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर मेरे से मिल चुके हैं जिनका प्रॉब्लम यही है। सबसे बड़ा इशू ये है कि उनका चैनल उन्होंने मोनेटाइजेशन के लिए भेजा था, लेकिन वो रिजेक्ट कर दिया यूट्यूब ने, मोनेटाइज हुआ ही नहीं, इनेबल नहीं हुआ। और अभी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये भी है कि अगर आपका चैनल रिजेक्ट हो जाता है तो पहला बार जब रिजेक्ट होगा तो तीस दिनों के बाद फिर से आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिर से जब अप्लाई करोगे और फिर से अगर रिजेक्ट हो जाता है तो फिर नब्बे दिनों के लिए आप अप्लाई भी नहीं कर सकते। मतलब तीन महीना आप सो जाओ भाई, आपका चैनल नहीं मोनेटाइज नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इसके बारे में मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, ताकि आने वाले टाइम पे जब भी आप आपका चैनल को जब मोनेटाइजेशन के लिए भेजोगे तो ये वाला प्रॉब्लम को पहले ही सुधार कर लेना, जिससे आपका एक बार में चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो बने रहे वीडियो पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, देख लो, बाद में पछतावा नहीं होना चाहिए। और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब आपके चैनल पर 4000 घंटा वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर पूरा हो जाता है, तब जब आप अपने चैनल को अप्लाई करते हो, मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना पड़ता है। जब आप अप्लाई करते हो तो यूट्यूब आपके चैनल को रिव्यू करता है। यूट्यूब देखता है कि आपके चैनल पर कुछ आपने गलती तो नहीं किया है, आखिर आपका वॉच टाइम वगैरह आपने कैसे पूरा किया, तो क्या क्या चेक करता है ये पहले आपको समझना पड़ेगा, तब तो आप अपने चैनल पर ये गलती अगर किए हो तो उसका आप सुधार भी कर सकते हो। तो क्या क्या चेक करता है इसके बारे में मैं दिखाने के लिए एक आर्टिकल मैं यूट्यूब का ऑफिशियल ओपन करता हूँ। ये देखिए आपके सामने स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने ऑन कर दिया है। तो देखिए यूट्यूब जब आपके चैनल का आप अप्लाई करते हो मोनेटाइजेशन के लिए तो क्या क्या चेक करता है भाई। पहला पॉइंट है मेन थीम। आपके चैनल का मेन थीम क्या है वो यूट्यूब चेक करता है। थीम का मतलब क्या है, जैसे मेरा चैनल को अगर यूट्यूब देखेगा तो उसको पता चल जाएगा एक बार में कि मैं यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ, मैं यूट्यूब रिलेटेड जो है ट्यूटोरियल्स बताता हूँ, है ना। उसी तरह का किसी का इंटरटेनमेंट होगा, किसी का गेमिंग होगा, किसी का मेकअप होगा, ब्यूटी होगा, है ना। तो बहुत सारा कैटेगरीज होता है, तो वो होता है मेन थीम। तो आपके चैनल का पहले यूट्यूब देखता है कि आपका थीम क्या है चैनल का, पहला चीज, ठीक है। दूसरा दोस्तों देखता है मोस्ट व्यूड वीडियोज। आपका जो YouTube चैनल है ना, उसका जो मोस्ट व्यूड वीडियो है, जो सबसे ज़्यादा जिसमें व्यूज आया है, जैसे कि मेरा अगर आप लोग चैनल जाओगे और पॉपुलर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए पहला जो वीडियो है ग्यारह मिलियन, फिर दस मिलियन, फिर आठ मिलियन, साढ़े छः मिलियन। तो ये मोस्ट व्यूड जो वीडियो है, सबसे ज़्यादा जो वीडियो में व्यूज़ आया है वो वीडियो पहले यूट्यूब देखता है कि आपने क्या क्या ऐसा वीडियो डाला है जो सबसे ज़्यादा वायरल है और आपने क्या वीडियो डाला है, तो ये पहले यूट्यूब चेक करता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या चेक करता है, निवेश वीडियोज़। ये देखिए थर्ड पॉइंट, निवेश वीडियो का मतलब क्या है कि रिसेंट वाला वीडियो, लेटेस्ट वीडियो। ये देखिए जो मैं अभी जस्ट डाला हूँ कुछ दिनों में, तो ये सब वीडियो भी यूट्यूब देखता है अच्छे तरीके से कि आप क्या क्या वीडियो अपलोड कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या देखता है भाई साहब, biggest proportion of watch time.
वो देखता है कि सबसे ज़्यादा जो वॉच टाइम आया है वो किस बेसिस पर आया है, आखिर क्या ऐसा आपने वीडियो डाला था जिससे आपका वॉच टाइम पूरा हो गया। मान लीजिए कि आपने कोई एक ऐसा वीडियो डाला जिसमें 10 मिलियन व्यूज़ आ गया, वायरल हो गया, और उसी वीडियो से आपको 4000 घंटा वॉच टाइम मिल गया, तो वो वाला वीडियो यूट्यूब केयरफुली चेक करता है, अच्छे से देखता है कि आखिर वीडियो में क्या था। जैसे पॉपुलर में जाऊंगा, देखिए 11 मिलियन व्यूज़ है, तो ये वाला वीडियो पहले यूट्यूब अच्छे से चेक करेगा कि आखिर इस वीडियो में ऐसा क्या है जिस वजह से ये वीडियो वायरल हुआ और वॉच टाइम पूरा हुआ, तो ये भी चेक किया जाता है, ठीक है, biggest proportion of watch time, ठीक है। अब दोस्तों जो फिफ्थ पॉइंट है वो चेक करता है वीडियो का मेटा डेटा। वीडियो का मेटा डेटा क्या होता है भाई साहब? टाइटल्स, थंबनेल्स एंड डिस्क्रिप्शन। आपके वीडियो का जो भी आपने वीडियो अपलोड कर रखा है अपने चैनल पर, उसका टाइटल देखेगा, थंबनेल देखेगा और डिस्क्रिप्शन देखेगा। टाइटल जो होता है वो एक जैसा नहीं होना चाहिए, मैंने पहले पिछले वीडियो पर बताया था, हर एक वीडियो का टाइटल अलग अलग होना चाहिए, सेम सेम नहीं लगना चाहिए। थंबनेल एक जैसा नहीं होना चाहिए, थंबनेल भी थोड़ा बहुत डिफरेंट होना चाहिए। और डिस्क्रिप्शन में टैग्स वगैरह मत लगा देना, बहुत कोई क्या करता है टैग को कॉपी करके डिस्क्रिप्शन में लगा देता है, ये भी यूट्यूब के खिलाफ है, कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ, तो इसमें भी आपका Channel Monetise नहीं होगा। आप दोस्तों जो मेन पॉइंट है वो है रीयूज कंटेंट। रीयूज कंटेंट का मतलब भाई साहब क्या होता है, आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, देखिए तो यहाँ पे देखिए आर्टिकल में लिखा हुआ है रिपीटेटियस कंटेंट, इसी का मतलब है रीयूज कंटेंट। इसका मतलब क्या होता है कि repetitious content refers to channels where the content is so similar, viewers may have trouble spotting the difference between videos on the same channel. इसका मतलब ये बोल रहा है कि रिपीटेटियस कंटेंट का मतलब ये होता है, रीयूज कंटेंट का मतलब ये होता है कि आपके चैनल पर ऐसे वीडियोज है जो कि सिमिलर लग रहा है, देखने में सेम सेम लग रहा है, और जो आपका व्यूअर है, जो वीडियो आपका देखता है, जो ऑडियंस है, सब्सक्राइबर्स है, वो आपके चैनल का जो है ना डिफरेंस समझ नहीं पा रहा है कि मतलब इस वीडियो में क्या है और अगले वीडियो में क्या है, सारा वीडियो एक जैसा अगर लग रहा है तो उसी को बोलते हैं रीयूज कंटेंट। इससे आपको बचना है, इसी का मतलब होता है रीयूज कंटेंट। मतलब ये है कि आप अपने चैनल पर वीडियोज़ पे जाओगे, जैसे कि मेरा चैनल है, आप मेरे चैनल का हर एक वीडियो को देख करके आपको समझ में आ जाएगा कि सब अलग अलग टॉपिक पे वीडियो है, एक जैसा नहीं है, है ना, सब अलग अलग टॉपिक है। लेकिन किसी किसी का चैनल क्या होता है ना कि एक जैसा लगता है देखने में, सेम सेम लगेगा, हर एक वीडियो लगेगा एक ही जैसा है। तो यूट्यूब का अगर ऐसा लगेगा तो वो रीयूज कंटेंट में आ जाता है, फिर आपका चैनल रिजेक्ट हो जाएगा, मोनेटाइज होगा ही नहीं। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपने अगर ये गलती कर लिया है तो आपको क्या करना है बताइए, अपने चैनल को जो है पूरा एडिट करना है, पूरे वीडियोज़ को, जितने भी वीडियोज़ है उसको एडिट कीजिए अच्छे तरीके से, टाइटल को थोड़ा सा उलट फेर कीजिए अगर सेम सेम है, थंबनेल को थोड़ा बहुत चेंजेस कीजिए, और डिस्क्रिप्शन में अगर टैग्स वैग्स है तो उसको हटा देना है। इतना कुछ एडिट करने के बाद आप लोग फिर से रीअप्लाई कीजिए, आपका मोनेटाइज हो जाएगा। अगर कोई फंसा हुआ है नब्बे दिनों के लिए तो नब्बे दिनों तक आप अपने चैनल को पूरा सुधार कीजिए और फिर से अप्लाई कीजिए। बहुत कोई अपने चैनल का मोनेटाइजेशन का अप्लाई करने के लिए, मोनेटाइजेशन इनेबल करने के लिए चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा करने के लिए कुछ भी वीडियो डाल देता है, जैसे स्टेज प्रोग्राम का किसी और का वीडियो उठा करके अपलोड कर दिया, तो ये सब करोगे तो भी आपका Channel Monetise नहीं होगा। यूट्यूब बहुत स्ट्रिक्ट है, अपना ही कंटेंट डालना और, और कोशिश करो फेस कैम वीडियो बनाने का, अपना चेहरा दिखाओ तो जल्दी मोनेटाइज हो जाएगा। बाकी I hope आप लोगों को सब कुछ क्लियर हो गया। कोई डाउट है तो Comment करना, चैनल पर नहीं हो तो Subscribe कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।